डियर चिल्ड्रन, मैं दुलारचंद दास स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे YouTube channel Study With Dular में। बच्चों, आप लोगों ने गुब्बारे वाले को ज़रूर देखा होगा। आप जब मेला जाते हैं या बाज़ार जाते हैं, ऐसी जगह में जाते हैं तो आपको गुब्बारे वाला ज़रूर मिलता है और उसके पास कई कलर के गुब्बारे होते हैं और छोटे बच्चे उसे काफ़ी पसंद करते हैं और उसे ज़रूर लेते हैं, उसके लिए अपने मम्मी पापा से जिद करने लगते हैं। इसी तरह का एक सुंदर सा पोएम यहाँ पे दिया हुआ है, तो आइए हम लोग इसको पढ़ के देखते हैं क्या इसके बारे में बतला रहा है। ये है चैप्टर 16 और ये Class 3 का इंग्लिश बुक है और इस चैप्टर का नाम है The Balloon Man, गुब्बारे वाला। He always comes on market days and holds balloons a lovely bunch, and in the market square he stays and never seems to think to lunch. वह हमेशा बाजार के दिन में आता है और उसके हाथ में गुब्बारे का एक प्यारा सा गुच्छा रहता है। वह बाजार के चौक में खड़ा रहता है और कभी भी दोपहर के भोजन के बारे में नहीं सोचता। They are red and purple, blue and green, and when it is a sunny day the carts and people get between, you see them shining far away. वे लाल और बैंगनी, नीले और हरे रंग का है, मतलब गुब्बारे का कलर बतला रहा है कि लाल, बैंगनी, नीले और हरे रंग का है। और जब धूप का दिन होता है तो गाड़ी वाले लोग और पैदल चलने वाले लोग उसे अपने पास ज़रूर पाते हैं, आसपास मतलब उनको ज़रूर पाते हैं। आप दूर से ही चमकते हुए गुब्बारे को देख सकते हैं। And some are big and some are small, all tied together with a string, and if there is a wind at all they tug and tug like anything. कुछ बड़े होते हैं और कुछ छोटे होते हैं, सभी एक साथ एक धागे से बंधे होते हैं और यदि हवा चलती है तो वे और चीज़ों की तरह खिंचाते रहते हैं। आप लोगों ने देखा होगा वो गुब्बारे में जो अलग प्रकार की जो गैस भरी जाती है वो ऊपर की तरफ खिंचाते रहता है, वो हमेशा ऊपर की तरफ उड़ता है। Some day perhaps he will let them go and we shall see them sailing high and stand and watch them from below, they would look pretty in the sky. शायद कुछ दिन में वह उसे छोड़ देगा, ऐसा बच्चे सोचते हैं, और हम लोग उसे ऊपर जाते हुए देखेंगे। हम लोग नीचे से खड़ा होकर उसे आसमान की ओर जाते हुए देखेंगे, वे हमें आसमान में बहुत सुंदर दिखेंगे, प्रीटी इन the sky. तो आसमान में जाते हुए गुब्बारे को बच्चों को देखना बहुत पसंद है, वो देखने में बहुत सुंदर लगते हैं। और यहाँ पे यह पोएम समाप्त हो जाता है। तो आइए हम लोग देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चन दिया हुआ है। ये इस चैप्टर का न्यू वर्ड्स दिया हुआ है, कुछ हार्ड वर्ड मीनिंग है, इसको आप लोग पढ़कर याद कर लेना है। और क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है आंसर द फॉलोइंग, इसमें रीमिंग वर्ड, मार्केट का जो रीमिंग वर्ड होगा उस तरह का जो मिलेगा उसको लिखना है। और फिर क्वेश्चन नंबर 3 में make a balloon with string and colour it, एक बैलून का पिक्चर बनाने के लिए बोल रहा है, ड्राइंग करने के लिए, और उसको कलर करना है, उसमें धागा भी लगा देना है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के दिखाता हूँ।
यह चैप्टर 16 का question answer. Answer the following questions. When does the balloon man come? The balloon man always comes on the market days. What does the balloon man hold in his hand? The balloon man holds a lovely bunch of balloons. What colors of balloons are with the balloon man? The balloons are red, purple, blue and green in colors with him. What do the balloons are tied together with? The balloons are tied together with a string. When and how balloons look pretty? The balloons look pretty when we watch them from below and they go in the sky. Question number 2 में, अ, रिदमिक वर्ड्स लिखने के लिए कहा गया है। यहाँ पे मैंने डायरेक्ट इसका आंसर दे दिया है, आप इसको देखकर अपने बुक में भर सकते हैं। और यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से मदद मिलता है तो आप हमारे वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और नेक्स्ट चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।